हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल A.S. ACADEMY में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग 3 में 2011 का Solve Paper। दोस्तों हम इसमें देखेंगे सबसे पहला भाग EVS यानी पर्यावरण, और हम इस प्रकार से आपको सभी पार्ट एक एक करके लेकर आएंगे। तो दोस्तों आज हम देखेंगे पर्यावरण का पार्ट जिसमें 30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ से आइडिया लग जाएगा कि अब 2019 की वैकेंसी में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले क्वेश्चन देखेंगे, रासायनिक उर्वरक कारखानों में कौन सा प्रदूषण अधिक निकलता है। अब यहाँ कहने की बात है जो रासायनिक उर्वरक कारखाने होते हैं उनमें कौन सा प्रदूषण सबसे ज़्यादा निकलता है? सीसा, अमोनिया, कार्बन मोनोऑक्साइड और CFC। तो दोस्तों जो आपके रासायनिक उर्वरक कारखाने होते हैं उनमें क्या है, गैस होती है जिसको अमोनिया गैस बोलते हैं। रासायनिक कारखानों में आप कभी गए होंगे या कभी जाना तो उसमें एक पाइपलाइन डली होती है, उस पाइपलाइन के थ्रू कहीं जगह जगह पे ज्वाइंट होते हैं जिसके कारण अमोनिया गैस लीकेज होती रहती है। तो जब वो अमोनिया गैस लीकेज होती है तो उससे दोस्तों क्या होता है, प्रदूषण होता है। तो कारखानों में कौन सा प्रदूषण अधिक निकलता है, तो ध्यान रखना दोस्तों इसमें अमोनिया गैस निकलता है। ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कृषि क्षेत्र में वायु प्रदूषण के प्रमुख कारण हैं। अब कहने की बात है कि कृषि प्रदूषण, कृषि क्षेत्र में जो आपका कृषि क्षेत्र है उसमें वायु प्रदूषण के प्रमुख कारण क्या है, यानी वायु प्रदूषण किस कारणों से होती है? रासायनिक उर्वरक के कारण, रासायनिक कीटनाशक के कारण, या ट्रैक्टर के कारण, या कृषि अपशिष्ट के कारण। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा यानी कृषि क्षेत्र में, अब देखिएगा कृषि क्षेत्र में ध्यान रखना कैसे आप आंसर ढूंढ सकते हैं कि देखिएगा ट्रैक्टर के द्वारा तो नहीं हो सकता क्योंकि ट्रैक्टर के द्वारा हम क्या कहते हैं, जुताई करते हैं। इसके बाद रासायनिक उर्वरक हैं दोस्तों, तो रासायनिक उर्वरक के कारण भी नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि जो हमारी खेती में कीट होते हैं छोटे-छोटे के, जिनके कारण खेती को नुकसान पहुंचती, तो वो हम डालते हैं, दवाई डालते हैं, इसलिए उससे भी नहीं हो सकता है। कृषि के अपशिष्ट यानी कृषि अपशिष्ट के कारण भी इसमें इसका ध्वनि प्रदूषण नहीं होता है। इसका जो मेन ध्वनि प्रदूषण होगा वो दोस्तों रासायनिक कीटनाशकों के द्वारा होता है। जो कीटनाशक होते हैं जिनके कारण वायु प्रदूषण के प्रमुख कारण हैं। कृषि क्षेत्र में वायु प्रदूषण का प्रमुख कारण दोस्तों रासायनिक कीटनाशक है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, ईंधन के रूप में प्रयुक्त संपीड़न प्राकृतिक गैस का प्रचलित नाम क्या है? जो आपके ईंधन, ईंधन मतलब आपको जिसके ईंधन के रूप में प्रयुक्त जो संपीड़न प्राकृतिक गैस है उसका नाम कौन सा है दोस्तों? आप CFC, ये भी CFC नहीं है, LPG और सीएनजी और सीओ। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे मेन बात बता दूं, यहाँ पर लोग एलपीजी भी बोल सकते हैं और सीएनजी भी बोल सकते हैं। स्टूडेंट्स के देखे दिमाग में दोनों क्वेश्चंस, क्योंकि उनको ये लगेगा कि भैया ईंधन दोनों है, जलती दो, दोनों है ना, जो आपका सीएनजी और एलपीजी। अब एलपीजी नहीं हो सकती। एलपीजी क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि एलपीजी का उपयोग दोस्तों हम घरों में खाना बनाने के लिए करते हैं, इसलिए एलपीजी हमारे ईंधन में प्रयुक्त नहीं होती है। हम सीएनजी का ईंधन में प्रयोग करते हैं कि जैसे फोर व्हीलर्स चलाते हैं, गाड़ियाँ, बड़े बड़ी गाड़ियाँ चलाते हैं, बड़े बड़े इंजन चलाते हैं, वो हमारे सीएनजी से ऑपरेट होते हैं। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड आंसर आप सी एन सी, सॉरी मैं C N C option number third answer आपका सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयला आधारित ताप विद्युत गृहों में कौन सी गैस का सर्वाधिक सर्जन होता है? मतलब कोयला आधारित ताप विद्युत गृहों में कौन सी गैस का सर्वाधिक सर्जन होता है? तो आपको ध्यान रखना है कि दोस्तों कौन सी गैस का होगा, sulphur dioxide, carbon monoxide, nitrous oxide और सी एफ सी। तो सल्फर डाइऑक्साइड यानी ऑप्शन नंबर ए आंसर सही होगा। सल्फर डाइऑक्साइड का सबसे ज़्यादा सर्जन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस उद्योग में बिलाई की द्वारा सर्वाधिक वायु प्रदूषण होता है? पेंट व पॉलिश के द्वारा, इसके बाद चीनी के द्वारा, इस्पात के द्वारा या सीमेंट के द्वारा। किस उद्योग में बिलाई की द्वारा सर्वाधिक वायु प्रदूषण होता है? बिलाई की मतलब पेंट द्वारा, पेंट और पॉलिश जहाँ होता है उसके द्वारा इसमें सर्वाधिक वायु प्रदूषण होता है। क्योंकि जब हम पेंट करते हैं, आपने देखा होगा कभी ये नॉर्मली आप छोटी-छोटी वर्कशॉप में जाइएगा, वहाँ पर गाड़ियों पर पेंट होता है और उन पर पॉलिश होता है, तो मशीन के द्वारा पेंट या पॉलिश होता है। तो दोस्तों क्या होता है, उन उनकी मशीन के द्वारा जो मतलब छोटे-छोटे कण होते हैं वो वायु में मिल जाते हैं, इसके कारण वायु प्रदूषण होता है। तो पेंट व पॉलिश के द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर ए आंसर आपका सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, किस महानगर में किस महानगर में स्मोगी सिटी कहा जाता है? यानी कि किस महानगर को स्मॉगी सिटी कहा जाता है? तो ध्यान रखना दोस्तों, दिल्ली, कोलकाता और इंदौर। तो इसमें आपको पता है कि यहाँ कोलकाता में सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए इसको स्मॉगी सिटी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट है आपका, मोटर वाहनों से मिलने वाला कौन सा प्रदूषण स्वास्थ्य पर घातक प्रभाव डालता है? पारा, सीसा और क्लोरीन और अमोनिया।
तो ध्यान रखने की वाली बात है कि आपको कहे क्वेश्चन समझना, मोटर वाहनों से निकलने वाला कौन सा प्रदूषण है जो स्वास्थ्य पर घातक प्रभाव डालता है। अब देखिएगा, मोटर वाहनों से गैस नहीं निकलती है, अमोनिया गैस होती है, क्लोरीन भी नहीं निकलता है, इसके बाद पारा भी नहीं निकलता है। तो हम उनसे निकलता क्या है एक्चुअल में, सीसा निकलता है। इसलिए जो सीसा होता है वो हमारे शरीर पे बहुत घातक प्रभाव डालता है। तो ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा, सीसा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका वायु प्रदूषण का दुष्प्रभाव है। वायु प्रदूषण, अब वायु प्रदूषण का दुष्प्रभाव क्या है? चक्रवात, अम्लीय वर्षा, मूसलाधार वर्षा और आंधी। अब वायु प्रदूषण, वायु प्रदूषण का जो दुष्प्रभाव है दोस्तों, क्यों आपको ध्यान रखना है कि जो क्या होगा, चक्रवात, मूसलाधार वर्षा और आंधी और अम्लीय वर्षा। तो ऑप्शन नंबर इसका बी आंसर सही होगा, अम्लीय वर्षा। जब वायु प्रदूषण का दुष्प्रभाव एक ही होता है क्योंकि इससे अम्लीय वर्षा होती है। महानगरों में होने वाला धूम कोहरा किसका परिणाम है? जो धूम कोहरा होता है वो किसका परिणाम होता है? किसका होता है? वायु प्रदूषण का, जल प्रदूषण का, भूमि प्रदूषण का या नाभिकीय प्रदूषण का। तो देखिएगा, जल प्रदूषण का धूम कोहरा नहीं होता है, भूमि प्रदूषण का भी नहीं होता है, नाभिकीय प्रदूषण का नहीं होता है। अब होगा तो किसका होगा? वायु प्रदूषण का होगा, यानी ऑप्शन नंबर आपका ए आंसर सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ताप विद्युत गृहों से निकलने वाली राख से मुख्यतः होता है। आपके जो ताप विद्युत गृह होते हैं उनसे निकलने वाली राख से मुख्यतः कौन सा प्रदूषण होता है? जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण और विकिरण। तो दोस्तों जो ताप विद्युत होता है उनसे गृहों से जो निकलने वाली होती है राख होती है, राख से आपकी ज़मीन में मिलते हैं, जिससे क्या होता है, मृदा प्रदूषण होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, लगातार गहन कृषि का परिणाम होता है। लगातार गहन कृषि का परिणाम क्या होता है? यानी कहने का मतलब है कि जब हम बार बार कृषि करते रहते हैं तो उसका परिणाम क्या होता है? मृदा की उर्वरता बर्तन बढ़ाना, मृदा में पोषक तत्वों की कमी, मृदा अपरदन और क्षारीयता। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा क्या होगा? मृदा में पोषक तत्वों की कमी। यानी जो हम किस कहने का देखिएगा, सीधी सी बात है, किसी भी चीज़ को यदि हम कंटिन्यू यूज करते रहेंगे, यूज करते रहेंगे तो उसके पोषक तत्वों की कमी आने लगती है। उसके अंदर हम मनुष्य की का भी कंटिन्यू उपयोग करेंगे तो मनुष्य को भी थकान होने लगती है। किसी मशीन को भी हम ज़्यादा यूज करेंगे तो मशीन भी एक दिन कम स्पीड से चलने लगती है। तो ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अधिक सिंचित तथा सघन कृषि वाले भागों की मृदा में प्रायः किसका अभाव रहता है? जिंक का, मैगजीन, मैग्नीज का और लोहे तत्व का और ये सभी। अधिक सिंचित तथा सघन कृषि वाले भागों, मतलब जहाँ पर जो आपकी अधिक सिंचित भूमि हो और सघन कृषि वाले भाग हों, वहाँ पर मृदा में मतलब मिट्टी में किसका अभाव रहता है, किसका रहता है दोस्तों? वहाँ पर जिंक भी ज़्यादा होती है, मैग्नीज भी ज़्यादा होती है और लोहे तत्व भी ज़्यादा होते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आंसर सही होगा, मतलब ये सभी चीज़ें यहाँ पर पाई जाती हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट है आपका कि मृदा में मृदा में उर्वरता बढ़ाने वाले सूक्ष्म जीव किससे नष्ट हो जाते हैं? अधिक सिंचाई से, जीवनाशी रसायनों से, कृषि यंत्रों के प्रयोग से और उर्वरकों से। मतलब मृदा में उर्वरता बढ़ाने वाले जो सूक्ष्म जीव होते हैं, मतलब कुछ छोटे छोटे जीव होते हैं जिसके कारण मृदा की क्या है, उसके मृदा में उर्वरता बढ़ जाती है, लेकिन वो नष्ट किसके कारण हो जाते हैं? अधिक सिंचाई से या जीवनाशी रसायनों से या कृषि यंत्रों के प्रयोग से। तो दोस्तों ध्यान रखना, जीवनाशी रसायनों से ये खत्म हो जाते हैं, क्योंकि जब हम कहते हैं कि ज़्यादा कीड़े हो, आपकी फसल होती है, फसल में जो कीड़े हो जाते हैं, कीड़े लगने लगते हैं, जिससे आपकी फसल नष्ट होती है, तो हम क्या करते हैं, जीवनाशी रसायन डालते हैं, दवाइयाँ डालते हैं, छिड़काव करते हैं, जिसके कारण वो छोटे छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं वो उस दवाई के कारण खत्म हो जाते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। महानगरीय कूड़ा करकट पर आधारित जैविक खाद संयंत्र स्थापित है दोस्तों जयपुर में, भोपाल में, अहमदाबाद में या लखनऊ में। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अहमदाबाद में संयंत्र स्थापित है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, किस पादप को बंगाल का आतंक कहा गया है? यानी किस पादप को बंगाल का आतंक? जलकुंभी को, सवाल को, गाजर या घास को, बिलायती बावल को। तो दोस्तों किसको कहा गया है आपको, किस पादप को, यानी किसको कहा गया है? जलकुंभी को। जलकुंभी क्या होता है? बंगाल में सबसे ज़्यादा होता है, जलकुंभी को बंगाल का आतंक कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका हवा, हवा ने यानी कि हवाओं की तीव्रता को मापने की इकाई है, यानी जो हवा होती है, सॉरी मैं करूँ हवा, ध्वनि की तीव्रता को मापने की इकाई क्या होती है? वाट होती है, जूल होती है, कैलोरी होती है और डेसिबल होती है। तो दोस्तों देखिएगा कैलोरी नहीं होती है, जूल भी नहीं होती है और वाट भी नहीं होती है, तो होगी decibel. Option number C answer सही होगा। ध्वनि की तीव्रता को मापने की इकाई क्या कहते हैं? डेसिबल कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों की संख्या में तीव्र वृद्धि का कारण क्या है? जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, शोर प्रदूषण या तापीय प्रदूषण। तो दोस्तों ध्यान रखना है इसमें क्या हो सकता है, जिन अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों की संख्या में क्या हो सकता है। देखिएगा जो लोगों को अनिद्रा से ग्रस्त हैं उनमें जल प्रदूषण नहीं हो सकता है, वायु प्रदूषण नहीं हो सकता है, ताप प्रदूषण भी नहीं हो सकता है, तो होगा शोर प्रदूषण। क्योंकि जब शोर ज़्यादा होता रहता है तो लोगों को नींद नहीं ढंग से आ पाती है, वो सो नहीं पाते, इसलिए उनको फिर ये अनिद्रा का रोग जैसे होने लगते हैं, दिन में भी उनको कभी कभार नींद आती है, इसलिए होता है। तो ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका आंसर क्वेश्चन है, समुद्रों में प्रदूषण का प्रमुख कारण क्या है? आणविक परीक्षण, तेलीय रिसाव, उद्योग उद्योग धंधे और तटीय दबाव। तो दोस्तों इसमें समुद्र में प्रदूषण का प्रमुख कारण होता है, मैं आपको बता दूं, जो हमारे बड़े बड़े जहाज चलते हैं, तेल के जहाज चलते हैं, तो उनसे क्या हो जाता है, तेलीय रिसाव, उनसे हल्का हल्का रिसाव होता है, तेल का रिसाव होता है, जिसके कारण हमारा प्रदूषण होता है। तो समुद्रों में प्रदूषण का प्रमुख कारण क्या है? तेलीय रिसाव, यानी ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, समुद्री प्रदूषण के कारण नष्ट हो रहे हैं। समुद्र प्रदूषण के कारण नष्ट क्या हो रहे हैं? भूमध्य रेखीय वन और पतझड़ वन, कोणधारी वन और मैंग्रोव वन। तो दोस्तों जो आपके समुद्री प्रदूषण के कारण नष्ट हो रहे हैं, अब देखिएगा समुद्री प्रदूषण के कारण कोणधारी वन तो हो नहीं सकते क्योंकि ये समुद्र में नहीं होते, भूमध्य रेखीय वन ये भी नहीं हो सकते, पतझड़ वन भी नहीं हो सकते। तो ऑप्शन नंबर डी आंसर सही होगा, यानी मैंग्रोव वन है जो इसके कारण ये नष्ट हो रहे हैं समुद्री प्रदूषण के कारण, ठीक है। रेडियोधर्मिता से प्रदूषित स्थल के निकट वितरण करने यानी कि वितरण करने वाले जीव जंतुओं में शिकायत होती है, यानी जो शिकायत क्या होती है, त्वचा हटने की, ट्यूमर की, अंधेपन की या बेहोशी की। तो दोस्तों तो जो रेडियोधर्मिता से प्रदूषित होते हैं स्थल, उनमें क्या है, जो निकटवर्ती विचरण करने वाले जीव जंतु होती है उनकी त्वचा हटने लगती है। तो ऑप्शन नंबर ए आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट है आपका, किस रेडियो सक्रिय तत्व के विकिरण से उपजाऊ मृदा भी नष्ट हो जाती है? यानी किस रेडियो सक्रिय तत्व के विकिरण से उपजाऊ मृदा की भी नष्ट हो जाती है? स्ट्रॉन्शियस, यूरेनियम, थोरियम और उपर्युक्त सभी। तो इसका दोस्तों जो सही आंसर होगा 21 का क्या होगा? स्ट्रॉन्शियम, यानी ऑप्शन नंबर ए आंसर सही होगा, स्ट्रॉन्शियम होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरेनियम खनन के दौरान विकिरण का उदाहरण है धनबाद खदानें, झारिया की खदानें और जादूगुड़ा की खदानें और कोरापुट की खदानें। तो दोस्तों जो सही आंसर होगा जादूगुड़ा की खदानें में सबसे ज़्यादा यूरेनियम खनन के दौरान विकिरण का उदाहरण है, यानी जादूगुड़ा की खदानों में यूरेनियम सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता तत्वों के विकिरण में से उत्पन्न खतरों को कहा जाता है। रेडियो सक्रिय खतरे, नाभिकीय खतरे, विकिरण खतरे और आणविक खतरे। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा रेडियो सक्रिय खतरे, यानी ऑप्शन नंबर ए आंसर आपका सही होगा, रेडियो सक्रिय खतरे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सोना, पेट्रोलियम तथा कोयला उदाहरण है। सोना, पेट्रोलियम तथा कोयला दोस्तों ये क्या है? पहाड़ का, जीवाश्म का या खनिज पदार्थों का, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये तीनों क्या है? हमारे खनिज पदार्थ होते हैं, ध्यान रखना खनिज पदार्थ होते हैं सोना, पेट्रोलियम और कोयला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदूषण के किस स्रोत से समुद्री चिड़ियों को सर्वाधिक मृत्यु होती है? यानी जो प्रदूषण के किस स्रोत से समुद्री चिड़ियों की सर्वाधिक मृत्यु होती है? तेलीय प्रदूषण से और बाहित मल से, औद्योगिक अपशिष्ट से, रेडियो सक्रिय पदार्थ से। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा, क्योंकि समुद्र में आपको पता है, मैंने पहले भी बता चुका, इसमें क्वेश्चन आया था कि तेलीय प्रदूषण होता है, तो तेलीय प्रदूषण के कारण इनकी सबसे ज़्यादा मृत्यु होती है, तो ऑप्शन नंबर ए आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीसवां, समुद्री सतह पर तेल के फैलाव को क्या कहते हैं? Oil cover, oil net, oil slick और ऑयल फ्लोर। तो दोस्तों इसको आप क्या कहेंगे? ऑयल स्लिक, ऑयल स्लिक कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट है, अरब सागर में स्थित भारत का प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? बॉम्बे हाई, दमन द्वीप और आलिया बेट। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा बता दो, देखिएगा दमन और द्वीप एक ही जगह है इसलिए, लेकिन एक एक जगह के दो नाम दे दिए, दमन अलग दे दिया, द्वीप अलग दे दिया, है ना। आलिया बेट है नहीं, इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी बॉम्बे हाई स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है, निरंतर होने वाले सामान्य शोर की दुष्प्रभावों के कारण कहते हैं, यानी निरंतर होने वाले सामान्य शोर को शोर के दुष्प्रभावों के कारण कहते हैं मीठा जहर, धीमा जहर, तीव्र जहर और स्थायी जहर। दोस्तों इसको हम सही कहेंगे तो कहते हैं हम धीमा जहर, यानी ऑप्शन नंबर बी आंसर। जो निरंतर धीरे धीरे कंटिन्यू जो शोर होता रहता है दोस्तों, उससे क्या आदमी इरिटेट होने लगता है। जब आदमी इरिटेट होता है तो उसका भी दिमाग खराब होता है और आखिर वो परेशान रहता है, इसलिए उसको कहते हैं हम धीमा जहर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी पारिस्थितिक तंत्र में उपस्थित अजैविक की मात्रा कहलाती है संकेंद्रण, स्थायी अवस्था, निर्जीव अवस्था, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सही जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? निर्जीव अवस्था, यानी ऑप्शन नंबर सी आंसर सही होगा। रेडियो सक्रिय तत्व कौन कौन से हैं? एल्यूमिनियम, कैडमियम और यूरेनियम और तांबा। तो ऑप्शन नंबर सही आंसर होगा आपका यूरेनियम होगा। तो दोस्तों हमने पर्यावरण के ये तीस क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए। हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी और मैथ्स और इंग्लिश अदर सब्जेक्ट के हम जरूर लेकर आएंगे। टोटल हम डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको कंप्लीट कराएंगे दो हज़ार ग्यारह के पेपर के। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर करना, व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम।